किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। आज के इस वीडियो में हम चने में पहले स्प्रे के बारे में बात करेंगे। अगर आप चने की ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार लेना चाहते हैं तो चने में जो पहला स्प्रे किया जाता है वह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। अगर हम पहला स्प्रे लेट करते हैं या फिर गलत दवाओं का चयन करके उनका छिड़काव करते हैं और अगर इल्लियाँ कंट्रोल नहीं होती हैं, चने में फुटाव कम होता है, फंगस के कारण अगर पौधे सूखने लग जाते हैं तो हमारी पैदावार बहुत ज़्यादा कम निकलती है। तो किसान भाइयों, हमने हमारी चने की फसल में पहला छिड़काव कर दिया है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मैंने खुद अपने चने की फसल में जो पहला छिड़काव किया है उसमें कौन-कौन सी दवाओं का प्रयोग किया है, कितनी मात्रा में किया है, जिससे chane ki paidavar ज़्यादा मिल सके। तो इसके लिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। और किसान भाइयों, आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटे के निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करें अगर चने में पहला स्प्रे कितने दिन के बाद करना चाहिए, तो जब फसल 30 दिन की हो जाए तब आपको चने में पहला स्प्रे कर देना चाहिए। क्योंकि किसान भाइयों, 30 दिन के बाद अगर आप पौधे को ध्यान से देखोगे तो उसमें आपको हरी और भूरी दो प्रकार की इल्लियाँ आपको नजर आएगी। किसान भाइयों, हम ये जो आपको वीडियो में चने दिखाई दे रहे हैं ये अब 32 दिन के हो गए हैं, तो अब हमने इसमें स्प्रे कर दिया है। आप वीडियो में साफ तरीके से देख पा रहे हैं इसमें इल्लियाँ किस प्रकार से लग रही हैं। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि चने में पहला स्प्रे 30 दिन के बाद ही कर देना है, क्योंकि कुछ किसान भाई ऐसे भी होते हैं जो चने में पहला स्प्रे चने के फूल आने के बाद करते हैं। तो अगर आप यह गलती करते हैं कि चने में पहला स्प्रे फूल आने के बाद करेंगे तो यह जो इल्लियाँ हैं यह चने को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में नुकसान पहुंचाएगी और चने की शाखाएँ कटेगी, बाद में फूल भी कटेगी। तो आपको पहला स्प्रे 30 दिन के बाद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात करते हैं कौन सा कीटनाशक प्रयोग करें। तो 30 दिन के बाद जो आप चने के पौधे को देखेंगे तो उसमें एक तो आपको हरी इल्ली नज़र आएगी और दूसरी उसमें आपको भूरी इल्ली नज़र आएगी। तो किसान भाइयों, इसके लिए आप इमामेक्टिन बेंजोइट का प्रयोग करेंगे तो वह बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देगी। इमामेक्टिन बेंजोइट क्या करेगी कि पौधे के पत्तों पर फैलकर पौधे को जहरीला बनाएगी और जैसे ही इल्ली पौधे के पौधे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगी वह इल्ली खत्म हो जाएगी। 3-4 दिन में सभी इल्लियाँ इस तरीके से खत्म हो जाएगी। तो किसान भाइयों, हमने खुद इमामेक्टिन बेंजोइट का प्रयोग किया है। इसके डोज की बात करें तो आपको एक 15 लीटर वाले पंप में ती दस ग्राम इमामेक्टिन बेंजोइट डालने की आवश्यकता होती है। हमने चार टंकी का घोल बनाया तो हमने उस हिसाब से 40 ग्राम इमा, इमामेक्टिन बेंजोइट का प्रयोग किया है। उसके अलावा आप आपको एक फंगिसाइड का प्रयोग करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप अगर खेत में घूमोगे तो आपको कुछ पौधे ऐसे नज़र आएंगे जिस पौधे जिस पौधे की जड़ें फंगस के कारण ख़त्म हो गई हैं और वह पौधे पूरी तरीके से सूख गए हैं, तो वह फंगस के कारण हो रहा है। तो इसके लिए आप बीएसएफ के जेलोरा फंगिसाइड का प्रयोग ज़रूर करें। अगर आप जेलोरा का नहीं करते हैं तो आप यूपीएल के साफ का प्रयोग करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट उससे मिलेगा। और किसान भाइयों, अंत में हम टॉनिक के बारे में भी बात कर लेते हैं, क्योंकि अगर आपके चने में फुटाव अच्छे तरीके से नहीं हो रहा है तो आपको चने में टॉनिक का प्रयोग करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम हमारे चने की बात करें तो हमारे चने में हमको फुटाव बहुत अच्छा तरीके से देखने को मिला, तो हमने किसी टॉनिक का प्रयोग नहीं किया है। अगर आपके चने की स्थिति भी ऐसी है कि उसमें फुटाव हो रहा है तो आपको कोई टॉनिक का प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप खेत में जाओगे और आपका मन कहेगा आपको कि इसमें फुटाव नहीं हो रहा है तो आप उस चने में एक टॉनिक का प्रयोग ज़रूर करें। किसान भाइयों, टॉनिक के रूप में आप कृषि रसायन के पोषक सुपर का प्रयोग करें, क्योंकि पिछले साल हमारे एक खेत में चने में फुटाव नहीं था तो हमने पोषक सुपर का स्प्रे किया, हमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिला था। पोषक सुपर ज़्यादा महंगा नहीं है। किसान भाइयों, अगर फुटाव नहीं हो रहा है तो आप पोषक सुपर का प्रयोग ज़रूर करें। तो किसान भाइयों, ये हमने पहला स्प्रे किया था तीस दिन के बत्तीस दिन के बाद। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो हमने आपको जानकारी दी है वह आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चलिए किसान भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।